Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। और जो लोग अच्छे नहीं हैं वह सबसे पहले अपने हेल्थ का ध्यान रखें, उसके बाद अपने करियर का ध्यान रखें और तीसरे नंबर पे अपने जीवन से जुड़ी हुई अन्य चीज़ों का ध्यान रखें। तो साथियों, आज का लेक्चर हम लोगों का Researc एप्टीट्यूड का ग्यारहवां लेक्चर है। इससे पहले हम लोगों ने Researc एप्टीट्यूड पे टोटल दस लेक्चर में बात किया था। तो यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए और वहाँ पर आप एक Researc एप्टीट्यूड के नाम से एक प्लेलिस्ट आपको मिलेगा, उसमें टोटल टेन वीडियोज़ होंगे। आप एक एक करके तमाम सारे वीडियो को देख लीजिएगा और साथ में एक नोट्स तैयार कर लीजिएगा ताकि एग्जामिनेशन से पहले रिवीजन करने में आपको सुविधा हो सके। और उसके बाद आप इस वीडियो को देखेंगे तो चीज़ें आपको ज़्यादा समझ में आएंगी। इसके बावजूद यदि आप वहां पर जाकर नहीं देखना चाहते हैं और आप डायरेक्ट इस लेक्चर को देखना चाहते हैं तो फिर भी आप देखिए, चीज़ें आपको उतनी ही समझ में आएंगी। तो चलिए फिर आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो आज सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज के लेक्चर में हम लोग क्या बात करने वाले हैं। तो आप लोग हेडिंग दे दीजिए, हम लोग बात करने वाले हैं Hypothesis के बारे में। Hypothesis के बारे में। Hypothesis को हिंदी में क्या कहते हैं आप उसको भी लिख लीजिए। Hypothesis को हिंदी में परिकल्पना कहते हैं और इसी को कहीं-कहीं पे आपको उपकल्पना भी लिखा हुआ मिलेगा। उपकल्पना या परिकल्पना, जो कल्पना से परे हो, या फिर इसके लिए एक और शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, उसको बोलते हैं अभिकल्पना। तो देखिए, शब्द को लेकर आप कंफ्यूज मत होइएगा, ऐसे ही यूजीसी नेट आप बच्चों को कंफ्यूज करती है शब्दों को लेकर के, इसीलिए आप एक-एक शब्द को अपने नोट्स में शामिल कर लीजिएगा ताकि हिंदी या अंग्रेजी जिधर से भी सवाल बन सके आप सॉल्व कर लें। लेकिन अंग्रेजी में एक ही टर्म इसके लिए यूज़ किया जाता है, Hypothesis. दूसरा टर्म यदि यूज़ किया जाएगा इसके लिए तो वो होगा tentative, tentative statement, tentative statement. ऐसे Hypothesis को ही टेंटेटिव स्टेटमेंट कहते हैं। तो वो लोग किसी भी तरीके से पूछ सकते हैं या टेंटेटिव प्रोपोजिशन लिख सकते हैं वो लोग। तो ध्यान रखिएगा, आप लोग शब्द को लेकर के कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। तो चलिए फिर आज हम लोग क्या-क्या बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि Hypothesis होता क्या है और Hypothesis क्यों बनाना ज़रूरी है, इसका क्या उद्देश्य होता है, और Hypothesis जब हम लोग बनाते हैं तो हमें किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। एक तो उसमें बात हो जाएंगी। दूसरे नंबर पे बात करेंगे Hypothesis के कितने प्रकार होते हैं और यदि प्रकार होते हैं तो वह कौन-कौन से प्रकार हैं और किसको किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं और कैसे उसको पहचाना जा सकता है। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे फैक्टर एनालिसिस के बारे में। फैक्टर एनालिसिस क्या होता है।
तो आज हम लोग तीन टॉपिक पे बात करने वाले हैं, तो आइए फिर आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। आप कलम और कॉपी ले लें और साथ में आप लिखते चलिएगा। तो सबसे पहले Hypothesis के परिभाषा के बारे में यदि बात किया जाए, यदि आपसे कोई कहे कि Hypothesis को परिभाषित करो कि वो होता क्या है, तो एक तो अंग्रेजी में आप कह सकते हैं कि hypothesis is a tentative statement, hypothesis is a tentative statement या फिर टेंटेटिव प्रोपोजिशन। टेंटेटिव का क्या मतलब होता है? टेंटेटिव का मतलब होता है अनुमान, ठीक है, अनुमानतः। तो अनुमान के आधार पे कोई सेंटेंस होता है, जैसे हम लोग अनुमान के आधार पे कोई वाक्य तैयार करते हैं उसे स्टेटमेंट कहते हैं, जैसे, अ, टेंटेटिव स्टेटमेंट कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे कि मान लीजिए कि आपने बी एच यू का और पी एच डी के लिए आपने फॉर्म भरा था, ठीक, और उन्होंने दिखाया अपने प्रोस्पेक्टस में कि जो टेंटेटिव डेट है वह 23, अ, अप्रैल है, ठीक है, मान लेते हैं 23 अप्रैल है, पता नहीं कितना था, 23 अप्रैल है, 23 अप्रैल 2021। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यह होता है टेंटेटिव डेट का मतलब कि 23 अप्रैल के बाद ही होगी ये चीज़ें, ठीक है, 23 अप्रैल से पहले भी हो सकती हैं और 23 अप्रैल से बाद भी हो सकती हैं, ठीक है। तो इसीलिए टेंटेटिव दिया जाता है कि यह फिक्स डेट नहीं है, यह हो भी सकता है और यह नहीं भी हो सकता है। तो Hypothesis जब हम लोग तैयार करते हैं तो उस Hypothesis पे जब आप Researc करोगे तो वह Researc साबित भी हो सकता है और वह Researc साबित नहीं भी हो सकता है। उसको आप प्रूफ भी कर सकते हैं, उसको आप प्रूफ नहीं भी कर सकते हैं। हो सकता है कि आपके पास उससे रिलेटेड बहुत सारे रिसोर्सेज हों और आप उसको प्रूफ कर दें, और हो सकता है कि उससे रिलेटेड बहुत सारे रिसोर्सेज थे लेकिन आप प्रूफ नहीं कर पाए, इसीलिए उसको बोलते हैं टेंटेटिव स्टेटमेंट या टेंटेटिव प्रोपोजिशन। तो Hypothesis के बारे में क्या बोलना हो तो आप बोल सकते हैं। एक, अ, और लिखिएगा इसको, इसके कई सारे परिभाषा है, मैं सबको लिखवा रहा हूँ, इसको आप लिख लीजिए मेयर, ठीक है, mere assumption, hypothesis is a mere assumption, इसको भी आप कर लें। उसके अलावा कई लोग कहते हैं कि hypothesis is a some supposition, तो आप उसको भी लिख सकते हैं। जो भी आपको लिखना है, जो आपके अनुकूल लगता है, लेकिन मैं कहूँगा सभी लिखिएगा आप, क्योंकि वो लोग कौन सा पूछेंगे यह तय नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं। मेरा ख्याल है कि Hypothesis क्या है आपको समझ में आ गया होगा। और Hypothesis को हम लोग यूजुअली क्यों बनाते हैं, ताकि हम लोग जब Researc करें उस टॉपिक पे तो उससे पहले एक आइडिया हमें लग जाए, ठीक है, उससे पहले हमें एक आइडिया लग जाए कि, आ, किस तरीके से इसको काम को किया जा सकता है। तो Hypothesis में 8-10 पॉइंट मैं आपको लिखवा रहा हूँ, उसको कोशिश कीजिए आप लिखने का। पहले नंबर पे लिखिए पहला नंबर पे लिखिएगा hypothesis should be clear and precise. मतलब यह है Hypothesis का क्या-क्या लक्षण होना चाहिए, मतलब उसमें क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए। तो एक तो होना चाहिए Hypothesis जो है बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, उसके साथ-साथ प्रिसाइज होना चाहिए, संक्षिप्त फॉर्म में। इसीलिए आप जब Researc प्रपोजल तैयार करेंगे तो उसमें Hypothesis से ही आपसे सवाल पूछा जाता है। Hypothesis को ही टेंटेटिव प्रोपोजिशन भी कहते हैं और वेस्टर्न एजुकेशन में Hypothesis को Researc क्वेश्चन भी कहते हैं। तो आप दोनों चीज़ लिख सकते हैं। और एक बात का और ध्यान रखना है कि Hypothesis जो है वो कैपेबल होना चाहिए। किस बात का capable? Capable for being tested, capable for being tested, यानी कि आप जो Hypothesis बना रहे हो, आप ऐसा Hypothesis बनाइए जिसको टेस्ट किया जा सकता हो, जिसका जांच किया जा सकता हो, जिसके ऊपर Researc किया जा सकता हो। आप ऐसा Hypothesis नहीं तैयार कर लिए जिसके ऊपर आपके पास डेटा ही नहीं है, जिसके लिए आपके पास रिसोर्स ही नहीं है, जिसको आप टेस्ट ही नहीं कर सकते हो, तो फिर वैसा Hypothesis आपको कभी भी तैयार नहीं करना है। तो Hypothesis तैयार करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वह टेस्टेबल हो, यानी जिसकी जांच कर सकें हम लोग। तीसरे नंबर पे Hypothesis बनाएंगे तो किन चीज़ों का ध्यान रखें। तीसरा जो है, चूंकि एक Researc में कई तरह के वेरिएबल्स होते हैं, मैंने आपको कल वाले lecture में बहुत विस्तार से वेरिएबल को समझाया था, तो आप यदि नहीं देखे हो तो आप देख लेना, lecture नंबर टेन होगा। तो Hypothesis बनाने में कई तरह के वेरिएबल होंगे, Researc जब हम लोग करेंगे तो उसमें कई तरह के वेरिएबल्स होते हैं। तो Hypothesis जब आप बनाइएगा तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो उसमें जितने भी वेरिएबल्स हैं, चाहे दो वेरिएबल्स हों या तीन हों या चार हों या दस हों, जितना भी हों, उन सब के बीच में एक म्यूचुअल रिलेशन होना चाहिए। उन सब के बीच में रिलेशन का होना अति आवश्यक है, ठीक है। और मान लो कि, अ, रिलेशन नहीं है तो उसको Hypothesis के एक अलग प्रकार में पढ़ा जाता है, वह भी एक प्रकार का Hypothesis ही होता है, लेकिन उसे Null Hypothesis या फिर किसी और नाम से हम लोग जानते हैं। लेकिन यदि आपके वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन है तो उसको Relational Hypothesis कहते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट एक्स्ट्रा है, उसको आप लिख लीजिएगा। जब वेरिएबल्स के बीच में जब रिलेशन होगा तो उसको Relational Hypothesis कहेंगे, इसके बारे में आगे भी पढ़ेंगे। चौथे नंबर पे पॉइंट में लिखिएगा, Hypothesis should be limited in scope and must be specific. जो Hypothesis का स्कोप होगा वो लिमिटेड होना चाहिए और स्पेसिफिक होना चाहिए, स्पेशल होना चाहिए। स्कोप कहने का संबंध यहाँ पर एरिया से है और स्पेसिफिक कहने का संबंध वो विशेष हो, वो स्पेशल हो, कोई सामान्य नहीं हो जिस पे आप Hypothesis तैयार कर रहे हो।
तो पाँचवें नंबर पर लिखते हैं हम लोग, चौथा पॉइंट भी मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। पाँचवें बिंदु की यदि बात करें तो पांचवा बिंदु हमारा हो सकता है hypothesis should be stated as far as possible in most simple terms so that the same is easily understandable by all concerned. मतलब कह रहा है कि Hypothesis जब आप बनाएँगे तो इस बात का ध्यान रखें कि उसमें बहुत ही सिंपल लैंग्वेज का आप इस्तेमाल करें, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। छठे नंबर पे बात करते हैं और इसमें लिखिएगा कि, अ, hypothesis should be amenable for to testing within a reasonable time. मतलब Hypothesis को जब आप टेस्ट करें तो ऐसा नहीं है कि मतलब, अ, अ, अनलिमिटेड टाइम्स तक आप इस पे टेस्ट किए जा रहे हो, नहीं, उसका टाइम फिक्स होना चाहिए, एक रीजनेबल टाइम होना चाहिए जिसके अंतर्गत आप इसको Researc कर लें, ठीक है, जिसके अंदर आप इसको टेस्ट करके रिजल्ट दे दें विश्वविद्यालय को या फिर जो भी संस्था के साथ आप मिलकर काम कर रहे हैं वहाँ पर। और, और यदि इसमें बात करें तो एक पॉइंट और लिखिएगा, hypothesis must explain the facts that give rise to the need for explanation. ठीक है, Hypothesis में फैक्ट को एक्सप्लेन जरूर करना है, इस बात को भी ध्यान रखना है। ठीक है, और एक दो पॉइंट इसमें यदि और लिखा जाना चाहिए तो वह लिख सकते हैं हम लोग कि Hypothesis को जनरलाइज हम लोग कर सकें। जनरलाइजेशन आप समझते हैं, हिस्टोग्राफी में मैंने पढ़ाया था इसको, लगभग एक लंबा lecture था, आप देखना तो चीज़ें समझ में आएँगी। तो Hypothesis ऐसा होना चाहिए जिसका सामान्यीकरण किया जा सके, ठीक है, जिसको, जिसको हम लोग और विस्तार कर सकें। समझ में आ गई बात? तो यदि आप Hypothesis के बारे में इतना समझते हैं तो मेरा ख्याल है कि आप बहुत समझते हैं, इसमें और ज़्यादा आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। यदि Hypothesis पे लिखना हो आठ लाइन, दस लाइन, बीस लाइन, तो मेरा ख्याल है कि आप बिल्कुल आराम से लिख सकते हैं इन तमाम सारे बिंदुओं को एक्सप्लेन करते हुए। और आप ध्यान से पढ़िएगा, आप एक बार ऐसा पढ़ो ना कि आप अपने बच्चों को, बच्चे तो दूर के, मतलब आपके जो दोस्त वगैरह हैं उन सभी के आप पढ़ा सकें, ठीक है, अन्यथा पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। फिर आपके पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा, आप तो एक दिन अल्टीमेटली चले ही जाओगे, तो आप किसी को पढ़ा दोगे तो उसके माध्यम से नॉलेज का एक्सपेंशन हो जाएगा, कोई दूसरा व्यक्ति तीसरे को पढ़ा देगा, जिस तरीके से आप पढ़ रहे हैं हमसे। आगे बात करते हैं हम लोग, यदि बात करें कि Hypothesis का फंक्शन क्या होता है या फिर Hypothesis का उद्देश्य के बारे में बात करें तो वह क्या-क्या हो सकता है। एक दो इसके फंक्शन है, उसको हम लोग पॉइंट में लिखने की कोशिश करते हैं। पहले नंबर पे यदि बात करें तो Hypothesis हम लोग इसलिए बनाते हैं ताकि हमारा जो Researc हो उसमें तो क्लियरिटी आए, ठीक है, क्लियरिटी आए, स्पष्ट हो चीज़ें कि हम किस टॉपिक पे रिसर्च कर रहे हैं, हमारा रीज़न क्या होने वाला है, हमारा टाइम फ्रेम जो है, हमारा पीरियड है, वह क्या होने वाला है, ठीक। और दूसरे नंबर पे Hypothesis जब क्लियर हो जाता है तो रिसर्च स्कॉलर का कंसंट्रेशन भी बढ़ता है अपने टॉपिक को लेकर के कि हमें इस टॉपिक पे काम करना है, क्योंकि जब तक आपके पास Hypothesis नहीं है तब तक आपके पास अनलिमिटेड स्कोप है, अनलिमिटेड टाइम है, अनलि-, अब क्योंकि क्लियरिटी का अभाव है। यदि आपके पास Hypothesis तैयार हो जाता है तब आपका कंसंट्रेशन, आप फोकस्ड हो जाते हो किसी एक टॉपिक को लेकर, किसी एक पीरियड को लेकर के। तो इसकी इसलिए आवश्यकता है, इसका मेन फंक्शन यह भी है। तीसरे नंबर पे यदि बात करें तो यदि आप Hypothesis तैयार कर लेते हो तो उसके बाद जब हम लोग सैंपल डिज़ाइन जो करते हैं, रिसर्च में एक स्टेप है सैंपल डिज़ाइन का, हम लोगों ने स्टेप्स ऑफ रिसर्च में इसे पढ़ा था, जहाँ पे रिसर्च करने से पहले हम लोग सैम्पलिंग का सैम्पलिंग करते हैं, सैंपल डिज़ाइन करते हैं। तो सैंपल डिज़ाइन करने में सबसे महत्वपूर्ण जो रोल होता है, सबसे ज़्यादा जो हेल्पफुल होता है, वह होता है Hypothesis. यदि आपके पास Hypothesis है तो फिर रिसर्च के लिए सैंपल डिज़ाइन करने में आपको किसी भी तरीके का कोई भी परेशानी नहीं होगा। तो यह बहुत ही ज़्यादा आपको मदद करता है, किसमें, सैंपल डिज़ाइन करने में, सैंपलिंग करने में। चौथे नंबर पे बात करें तो इसमें लिख सकते हैं कि यह Hypothesis जो है ऑब्जेक्टिविटी को लाता है आपके रिसर्च में। ऑब्जेक्टिविटी आपके पर्सनालिटी में भी होनी चाहिए डेली लाइफ में। तो ऑब्जेक्टिविटी मैंने आपको बताया था कि एक अच्छे रिसर्च में कौन-कौन से गुण होने चाहिए, कौन-कौन सा मेरिट होना चाहिए, उसमें मैंने एक पॉइंट बताया था आपको कि रिसर्च में ऑब्जेक्टिविटी जरूर होना चाहिए। यदि आपके रिसर्च में ऑब्जेक्टिविटी का अभाव है और सब्जेक्टिविटी ज़्यादा है तो रिसर्च में क्रेडिबिलिटी का जो भाव होगा, जो क्रेडिबिलिटी की परसेंटेज होगी, वो बहुत ही कम होगा, उस पर बहुत ही कम लोग भरोसा करेंगे। इसलिए ऑब्जेक्टिविटी लाने में आपके रिसर्च में Hypothesis मदद करता है। समझ में आ गई बात। और पांचवा जो कि यूनिवर्सल पॉइंट है, Hypothesis आपके थ्योरी को जनरेट करने में, ठीक है, थ्योरी को जनरेट करने में, जो आप थ्योरी का जनरेशन करेंगे, थ्योरी को जो आप जनरेट करेंगे अपने रिसर्च के माध्यम से, जो न्यू फैक्ट को लाएँगे, जो न्यू नॉलेज को गेन करेंगे आप, या फिर लोगों के सामने उसको रखेंगे रिसर्च करके, उसमें भी Hypothesis बहुत ही मदद करता है। तो यह चार पांच इसके मेन फंक्शन है, मेन इसका उद्देश्य है, इसका ऑब्जेक्टिव्स है। ठीक है, मेरा ख्याल है कि आपको यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। यदि यहाँ तक समझ में आ गया है तो निश्चित तौर पे आप यह मानकर चलिए कि आप बेहतर स्थिति में हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं Hypothesis में ही।
अब तो हम लोगों ने बात कर लिया कि Hypothesis का फंक्शन क्या है और Hypothesis होता क्या है और उसमें कौन-कौन सा विशेषता होना चाहिए। लास्ट टॉपिक हमारा होगा वह होगा, हम लोग बात करते हैं Types of Hypothesis के बारे में। Types of Hypothesis, इसमें इसके चार पांच प्रकार होते हैं, ठीक है। कितने प्रकार होते हैं? चार पांच प्रकार होते हैं। कौन-कौन से प्रकार होते हैं एक एक करके मैं आपको लिखवाता हूं और आप हमारे साथ समझने की कोशिश कीजिएगा। Types of Hypothesis से UGC NET के एग्जाम में हमेशा एक ना एक सवाल पूछा जाता है और Hypothesis से तो एक सवाल रहता ही है, तो हम मान करके चलें कि Researc Aptitude में एक सवाल Hypothesis से आपसे पूछा जाएगा, ठीक। तो सबसे पहले नंबर पे यदि बात करते हैं तो पहला जो Hypothesis हो सकता है वह होगा Relational Hypothesis। Relational Hypothesis, Relational Hypothesis क्या होता है साथियों? जब हम लोग Researc करते हैं तो Researc करने के दौरान एक Researc में कई तरह के वेरिएबल्स होते हैं। मैंने आपको बताया था कि वेरिएबल्स कई प्रकार के होते हैं। एक तो एक्स्ट्रा नॉस वेरिएबल होता है, इंटरवेनिंग वेरिएबल्स होता है, उसके अलावा भी मैंने कई तरह के वेरिएबल्स आपको बताए थे। यदि आपने lecture को देखा है वेरिएबल्स वाला, जैसे इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, आ, उसके साथ साथ और आप इसमें देख सकते हैं डाइकोटोमस वेरिएबल होता है, कांस्टेंट वेरिएबल होता है। ये जितने भी वेरिएबल्स हमने बताए थे, तो एक Researc में कई तरह के वेरिएबल्स होते हैं। तो यदि सभी वेरिएबल्स के बीच में या फिर दो वेरिएबल्स के बीच में भी किसी भी प्रकार का रिलेशन आपको देखने को मिलता है, एक दूसरे के साथ संबंध आपको देखने को मिलता है, तब आप उसको Relational Hypothesis में काउंट करेंगे। जैसे उदाहरण के तौर पे आ, सिगरेट पीने से फेफड़ा जो है वह गल जाता है, ठीक, फेफड़ा जो है वह गल जाता है, तो फेफड़ा गल जाता है, ये क्या है? सिगरेट क्या है? यह काउज है, और यह क्या है? यह रिजल्ट है। इन दोनों के बीच में हम लोग Researc करेंगे और यदि इन दोनों वेरिएबल्स के बीच में हमें संबंध दिखेगा कि हाँ इसका असर है, कम ही क्यों ना हो, यदि इन दोनों के बीच में रिलेशन दिखेगा तो इसे हम लोग Relational Hypothesis कहेंगे। अब समझ में आ गई बात। जैसे उदाहरण के तौर पे कि आप कहीं कोचिंग करते हो तो कोचिंग करने से बच्चा तेज हो जाता है, ठीक, तो यह एक टेंटेटिव स्टेटमेंट है। अब यहाँ पे दो वेरिएबल्स हैं, एक है कोचिंग करना और एक है तेज होना। तो हम लोग जब इसके ऊपर Researc करेंगे तो देखेंगे कि इन दो वेरिएबल्स के बीच में यदि रिलेशन है तो इसे Relational Hypothesis में हम लोग काउंट करेंगे। मेरा ख्याल है कि आपको Relational Hypothesis समझ में आ गया होगा। दूसरे नंबर पे बात करते हैं हम लोग कि दूसरा कौन सा Hypothesis हो सकता है।
आप हमारे साथ लिखते चलना, ठीक है, और लिखने से ज़्यादा आप समझने की कोशिश करना, क्योंकि एक बार आपके माइंड में लिखा गया तो फिर आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं होगी। दूसरे नंबर पे यदि बात करें तो दूसरा आप लिख सकते हैं Descriptive Hypothesis. क्या लिख सकते हैं? Descriptive, descriptive hypothesis. Descriptive hypothesis क्या होता है साथियों? इसका जो इस्तेमाल है, इसका जो प्रयोग है, वह किसी चीज को एक्सप्लेन करने के लिए किया जाता है। एक्सप्लेन नहीं करके बोलो, एनालाइज करने के लिए किया जाता है, ठीक है, एनालाइज करने के लिए किया जाता है। जैसे आपसे पूछा जाए कि आप जिस शहर के रहने वाले हैं, मान लीजिए कि आप पटना शहर के रहने वाले हैं, तो पटना शहर के लोगों का इकोनॉमिकल स्टेटस क्या है, ठीक, या फिर इकोनॉमिकल स्टेटस ठीक ठाक है, मान लेते हैं उच्च है, हायर है, हाई है बाकी अन्य जो कैपिटल है उसकी तुलना में। यह एक टेंटेटिव स्टेटमेंट है। तो इसको आप एक्सप्लेन करने के लिए, एनालाइज करने के लिए जिस प्रकार के Hypothesis का इस्तेमाल करेंगे उसको हम लोग Descriptive Hypothesis कहेंगे, जिसमें हम लोग अपने स्टेटमेंट के बारे में, टेंटेटिव स्टेटमेंट के बारे में एक डिस्क्रिप्शन देंगे। जैसे यूट्यूब पर हम लोग वीडियो अपलोड करते हैं तो नीचे में डिस्क्रिप्शन देना होता है, तो इस तरीके से जब काम किया जाएगा तो उसको Descriptive Hypothesis बोलेंगे। समझ में आ गई बात? तो वैसा Hypothesis जिसमें हम लोग वेरिएबल्स को एक्सप्लेन करने के लिए, एनालाइज करने के लिए जहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, किसी चीज़ का विश्लेषण करने के लिए, तो उसे Descriptive Hypothesis के नाम से जाना जाएगा। समझ में आ गई बात? चलो एकदम एक बार में समझ लेना, समझ में नहीं आएगा तो दोबारा फिर आप पीछे मुड़ करके देखना, मतलब वीडियो को। तीसरे नंबर पे बात करते हैं। तीसरा यदि कोई Hypothesis हो सकता है तो उसको लिखते हैं एक्सप्लानेटरी Hypothesis. एक्सप्लानेटरी Hypothesis, यदि आपने एक्सप्लानेटरी Researc को पढ़ा होगा, एक्सप्लानेटरी और एक्सप्लोरेटरी, ठीक, तो एक्सप्लानेटरी जो Hypothesis होता है इसमें हम लोग बात करते हैं काउज एंड इफेक्ट के बारे में। यह जो संबंध है, जैसे Relational Hypothesis में हमने पढ़ा कि यदि संबंध दिखता है तो उसको एक्सप्लाने सॉरी Relational Hypothesis कहेंगे, और उसी को कमोबेश, क्योंकि दोनों एक ही तरीके का होता है। यहाँ पर काउज एवं इफेक्ट का अध्ययन करते हैं, यानी कि जैसे उदाहरण के तौर पे हम लोग लेते हैं कि जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे होते हैं वह शहरी क्षेत्र के बच्चों के तुलना में कमज़ोर होते हैं पढ़ने में। हालांकि यह बात मतलब चलो मान लेते हैं तो टेंटेटिव स्टेटमेंट है ना। तो यदि इस काउज का और यह इफेक्ट, यदि काउज और इफेक्ट के बीच में जो संबंध है वह स्पष्ट है, यदि आपको दिखता है कि हाँ इन दोनों के बीच में एक्चुअल में रिलेशन है और यह स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है, तो इसको एक्सप्लेनेटरी Researc के अंतर्गत काउंट किया जाएगा। रिलेशनल में क्या है, उन दोनों के बीच में यदि संबंध दिखता है, परसेंटेज कम हो ज़्यादा हो, बस संबंध का दिखना होना चाहिए Relational Hypothesis. यहाँ पर एग्जैक्ट जो बातें कही गई है वो चीज़ें दिख रही है, एक्सप्लेनेटरी Hypothesis कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, चौथा है या फिर पांचवा, जो भी हो आप देख लेना एक बार, चौथा या पांचवा जो हो देख लीजिएगा, मेरे ख्याल से चौथा ही होना चाहिए। चौथे के पे बात करेंगे तो चौथा जो Hypothesis है उसमें दो प्रकार हैं, ठीक है। इसमें आप देख लीजिए, एक Hypothesis है जिसको बोलते हैं डायरेक्शनल, डायरेक्शनल, और दूसरे नंबर पे इसी में लिखिएगा पांचवा जो है वह है, अ, डायरेक्शनल का उल्टा क्या हो सकता है बताओ, नॉन डायरेक्शनल लिख लो, नॉन डायरेक्शनल। हिंदी में क्या बोलेंगे, डायरेक्शनल का मतलब जिसके पास कोई दिशा हो, कोई डायरेक्शन हो, और इस, इसमें क्या होगा नॉन डायरेक्शनल में यहाँ पे कोई भी दिशा नहीं होगा, डायरेक्शन, ठीक। अब इसको कैसे समझेंगे, इसको ऐसे समझेंगे कि जैसे मान लीजिए कि आप क्लास में पढ़ाने के लिए जाते हैं, आप एक लेक्चरर हैं, चाहे प्रोफेसर हो या असिस्टेंट प्रोफेसर हो, व्हाटएवर, तो कॉलेज में आप जब पढ़ाने के लिए जा रहे हैं तो आप एक Hypothesis तैयार करते हैं कि जो हा-, Hypothesis हमेशा जो है ना वो जीरो लेवल पे तैयार किया जाता है। इसीलिए जो शुरुआती दौर में हम लोग यह मानकर चलते हैं कि यह जो स्टेटमेंट है वह जीरो है, इन दोनों के बीच में किसी भी प्रकार का कोई संबंध नहीं है, और उसके बाद उस पे हम लोग Researc करने का काम करते हैं, उसी को बोलते हैं शून्य परिकल्पना। आगे हम लोग इसको पढ़ेंगे, Null Hypothesis और Alternative Hypothesis को अभी तुरंत पढ़ेंगे। इसको देखते हैं हम लोग यहाँ पे कि शुरुआती दौर में हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यदि यह कहते हैं कि क्लास में जो हमारे छात्र हैं और जो हमारी छात्राएँ हैं उन दोनों के बीच में, उन दोनों के मेरिट के बारे में बात किया जाए तो वो दोनों इक्वल हैं, उन दोनों में किसी भी प्रकार का कोई अंतर नहीं है। यह जो होगा यह टेंटेटिव प्रोपोजिशन है, यह Hypothesis है। अब इस पे हम लोग Researc करने का काम करेंगे। तो जब आप Researc करोगे तो Researc करने के पश्चात यदि आपका निष्कर्ष यह आता है कि आपके जो छात्र हैं वह आपके छात्राओं से ठीक है, ज़्यादा टैलेंटेड हैं, या फिर इसके ठीक उलट निष्कर्ष आ जाए कि आपकी जो छात्राएं हैं वो आपके छात्र से ज़्यादा मेरिटोरियस हैं, ज़्यादा टैलेंटेड हैं। तो यदि इस तरीके का निष्कर्ष आएगा रिसर्च के बाद, जहाँ पे किसी का सुपेरियोरिटी दिखेगा, किसी के पक्ष में रिसर्च दिखेगा, तब उसको हम लोग बोलेंगे डायरेक्शनल Researc, क्योंकि इस रिसर्च का जो डायरेक्शन है वह छात्र की तरफ जा रहा है पहले वाले स्टेज में और दूसरे वाले स्टेज में छात्रा की तरफ जा रहा है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, डायरेक्शनल। और यदि निष्कर्ष इस प्रकार का आता है कि इन दोनों के बीच में, छात्र और छात्रा के बीच में अंतर तो है, लेकिन कितना अंतर है यह कहा नहीं जा सकता है, यानी कि यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि इन दोनों के बीच में संबंध तो है, अंतर तो है, लेकिन किस कौन ज़्यादा तेज है और कौन ज-, कमज़ोर है यह नहीं क्लियर किया गया है, इसीलिए इसका झुकाव किसी एक तरफ नहीं है, इसलिए नॉन डायरेक्शनल कहलाता है, गैर दिशात्मक अनुसंधान, अ, सॉरी Hypothesis कहलाता है, परिकल्पना कहलाता है। समझ में आ गई बात? इसको और एक उदाहरण से समझते हैं, बहुत ट्रेडिशनल उदाहरण से इसको समझने की कोशिश करते हैं। मिटा लें इसको। जैसे अक्सर देखोगे कि, अ, घर में जो ट्रेडिशनल सोसाइटी है उसमें बच्चों को तेज माना जाता है, बॉय को, ठीक है, किसके तुलना में, गर्ल की तुलना में। लेकिन हम लोग जब शुरुआत में Hypothesis बनाएंगे तो हम लोग टेंटेटिव प्रोपोजिशन में Null Hypothesis को बनाते हैं, उसी को मानकर चलते हैं, जहां पे हम लोग यह मान करके चलेंगे कि माता पिता, सॉरी माता पिता लड़के और लड़कियों को ज़्यादा प्यार करते हैं, मतलब दोनों को इक्वल प्यार करते हैं, दोनों के बीच में ऐसा कुछ नहीं है, दोनों को बराबर प्यार किया जाता है, प्यार वाला ही लेके चलते हैं ना, मेरिटोरियस वाला नहीं, वो ज़्यादा विवादित हो जाएगा, ये वाला तो मतलब सर्वविदित है। तो आगे देखते हैं, तो हम लोग जब रिसर्च करेंगे, Hypothesis बनाएंगे, तो हम लोग यह मान कर चलेंगे कि भारतीय समाज में जो ट्रेडिशनल सोसाइटी में उसकी बात कर रहा हूँ, जो कंजर्वेटिव सोसाइटी है, उसमें माता और माता पिता जो हैं अपने बेटे और बेटी दोनों को एक तरीके से प्यार करते हैं, इक्वल प्यार करते हैं, ठीक, इक्वल दोनों को वेटेज भी देते हैं। और यदि आपने इस पे रिसर्च किया और रिसर्च आपका इस तरीके का आ गया कि नहीं, माता पिता जो हैं अपने बे-, बेटे को अपने बेटी से ज़्यादा प्यार करते हैं, या फिर ऐसा आ गया कि अपनी बेटी को अपने बेटे से ज़्यादा प्यार करते हैं, ठीक, तो यदि इस तरीके का निष्कर्ष आएगा, ऐसे नीचे वाला निष्कर्ष आना तो मतलब असंभव सा लगता है, और इंडियन सोसाइटी को देखेंगे तब, ऊपर वाला तो सर्वविदित है, यूनिवर्सल है, लेकिन हम लोग रिसर्च करेंगे और रिसर्च करेंगे, यदि इस तरीके का आपका रिसर्च आता है तब आप कहेंगे कि यह जो है Hypothesis वह Directional Hypothesis है, जहाँ पे किसी न किसी तरफ झुकाव दिख रहा है। अब जहाँ पे एक ही बेटी है, बेटा है ही नहीं, तो फिर क्या मतलब बेटी को ही प्यार किया जाएगा ना।
चलो आगे बात करते हैं। और यदि माता-पिता यह कर दें या फिर Researc के बाद यह तय हो जाए कि लड़का और लड़की को दोनों को प्यार का जो परसेंटेज है उसमें बे डिफरेंस तो है, ठीक है, बेसिक डिफरेंस तो है कि किसी एक को ज़्यादा प्यार किया जाता है, लेकिन यह क्लियर नहीं है कि किसको कितना प्यार किया जाता है, मतलब Researc में झुकाव नहीं दिख रहा है, बस यह माना जा रहा है कि हाँ आप बात जो कह रहे हैं वह सही है कि किसी एक को ज़्यादा किया जाता है, लेकिन किसको ज़्यादा यह नहीं पता है, तो इसको बोलेंगे नॉन डायरेक्शनल, जहाँ पे डायरेक्शन फिक्स नहीं है। समझ में आ गई बात? इससे ज़्यादा उदाहरण देने की आवश्यकता है क्या? अब बात करते हैं दो Hypothesis के बारे में, लास्ट होगा यह, जिससे सवाल ये लोग हमेशा पूछते हैं, इसलिए इसको समझने की कोशिश करते हैं। एक तरफ लिखिएगा Null Hypothesis और Null को ही zero Hypothesis कहते हैं, और दूसरे तरफ लिखिएगा Alternative Hypothesis। इसका ठीक उल्टा होता है। किसका उल्टा होता है? Null Hypothesis का, zero Hypothesis का उल्टा होता है Alternative Hypothesis। जैसे उदाहरण के तौर पे हम लोग यह मानकर चलते हैं, एक उदाहरण लेते हैं, ठीक है। उदाहरण में हम लोग Hypothesis जब बनाते हैं तो Hypothesis जब हम लोग बनाते हैं तो हम लोग क्या मानकर चलते हैं, जैसे क्लास का ही ले लेते हैं, ये क्या है, हाँ हम लोग क्लास का ले लेते हैं कि, अ, लड़का जो हमारे क्लास में छात्र हैं, बॉय हैं और जो गर्ल हैं, उन दोनों का मेरिट में किसी भी प्रकार का अंतर नहीं। फिर से वही एग्जाम्पल लेने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक। उन दोनों में किसी भी प्रकार का अंतर नहीं है उनके मेरिट में। यह जो होगा वह Null Hypothesis होगा, जहां पे झुकाव किसी भी तरफ नहीं दिख रहा है। अब हम लोग इस पे Researc करने का काम करेंगे, ठीक। और जब हम लोग Researc करेंगे तो Researc करने के पश्चात यदि यह बात तय हो जाता है कि लड़का और लड़की के मेरिट में वाकई में कोई अंतर नहीं है, तब हम लोग मान लेंगे कि यह जो Hypothesis है वह zero Hypothesis है, ठीक। और यदि यह होता है कि इन दोनों के बीच में अंतर है, या तो लड़का तेज है या फिर लड़की तेज है, ठीक, तब हम लोग मान लेंगे कि यह जो है वह Alternative Hypothesis है, ठीक है। समझ में आ गई बात। एक पॉइंट, अ, यहाँ पे पूछा जाता है कि मान लो कि कोई Hypothesis यदि Null Hypothesis साबित नहीं होता है तो वह कौन सा Hypothesis कहलाएगा? वह Alternative Hypothesis कहलाएगा। Null का उल्टा अल्टरनेटिव होता है, ठीक। तो जो Hypothesis Null Hypothesis नहीं होगा, zero Hypothesis नहीं होगा, वह Alternative Hypothesis में अपने आप चला जाएगा, ठीक। यदि आप Null Hypothesis को एक्सेप्ट कर लेंगे तो यह रिजेक्ट हो जाएगा, और यदि आप इसको रिजेक्ट कर लेंगे तो इसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, ठीक। यह दो तरीके से इसको समझा जा सकता है। एक उदाहरण और लेते हैं।
उदाहरण क्या लें, चलो ये पेन कहाँ चला गया, हाँ एक उदाहरण हम लोग यह ले लेते हैं कि जैसे कोई व्यक्ति सिगरेट पीता है, ठीक, तो स्टेटमेंट है, टेंटेटिव प्रोपोजिशन है कि सिगरेट पीने से फेफड़ा खराब हो जाता है, सिगरेट पीने से फेफड़ा खराब हो जाता है। यह क्या है, टेंटेटिव प्रोपोजिशन है। अब इसके ऊपर Researc करेंगे और पता करेंगे कि यह Null Hypothesis है या फिर Alternative Hypothesis है। तो यदि हम लोग सिगरेट पहले सैंपलिंग करेंगे कि सिगरेट जो व्यक्ति नहीं पीता है, ठीक है, उसका फेफड़ा ले लेंगे, ठीक, छः महीने का, और इसका ले लेंगे कि जो व्यक्ति सिगरेट पिया छः महीने तक लगातार, उसका फेफड़ा ले लेंगे, और उन दोनों के फेफड़ा को जांच करेंगे कि इन दोनों का फेफड़ा देखते हैं कि किसका ज़्यादा गला हुआ है। तो यदि आपको लगता है कि किसी एक का फेफड़ा ज़्यादा गल गया है, यानी कि सिगरेट पीने के बाद यदि फेफड़ा गल गया है, तब यह मानकर चलेंगे कि जो हमारा स्टेटमेंट था वह Alternative Hypothesis में कहलाएगा। ठीक है, क्या कहलाएगा, Alternative Hypothesis कहलाएगा। ठीक, समझ में आ रही बात। और यदि इस तरीके का बात साबित हो जाता है कि सिगरेट पीने से और सिगरेट नहीं पीने से फेफड़ा पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, दोनों का फेफड़ा समान है, तब इसको Null Hypothesis मान लेंगे। समझ में आ गई बात। तो यदि आपको यहाँ तक समझ में आ गई है तो फिर आपको ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है। एक पॉइंट लिख लीजिएगा लास्ट कि Null Hypothesis और जो Alternative Hypothesis है, इस Hypothesis का जो जन्मदाता है उनका नाम है professor R A Fisher, professor R A Fisher. ठीक है, चलो यदि आप यहाँ तक समझ गए हैं तो फिर आपको और समझने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो यहाँ से तो सवाल नहीं पूछा जाएगा जहाँ से और मैं आगे बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी देख लीजिए एरर से लोग एक दो बार सवाल पूछ दिए हैं। इसमें पूछा जाता है कि Hypothesis में दो प्रकार के एरर होते हैं, एक होता है Type 1 Error और एक होता है Type 2 Error. और याद रखना Null Hypothesis होता है उसको Hypothesis 0 से हम लोग डिनोट करते हैं, और जो अल्टरनेटिव होता है उसको एच वन से डिनोट करते हैं। ठीक है, यह जो है इसका डिनोटिंग है, मतलब इस तरीके से इसको हम लोग, अ, डिनोट करने का काम करते हैं, इसको सूचित करने का काम करते हैं। ठीक है, चलो तो Type 1 Error और Type 2 Error क्या होता है।
लिख, लिख लीजिएगा, in the context of testing of hypothesis these are basically two types of errors we can make, यानी कि यह दो तरीके का गलती हम लोग कर सकते हैं। We may reject H zero when H zero is true and we may report accept H zero when in fact H zero is not true. देखो दो तरीके का कंडीशन हो सकता है। यदि आपका Hypothesis zero Hypothesis जो हम लोग पहले तैयार करते हैं वह zero Hypothesis होता है, तो यदि आपका zero Hypothesis यदि ट्रू होता है, ठीक, क्या होता है, यदि यह सच साबित हो जाता है और उसके बावजूद इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो एक एरर तो यह होगा, इसको Type 1 Error कहेंगे, क्योंकि आपका Hypothesis जब सच साबित हो गया, Null Hypothesis सच साबित हो गया, तो फिर उसको एक्सेप्ट करने का मतलब ही नहीं बनता है। यानी कि सिगरेट पीने से पहले जिसका फेफड़ा जैसा था और पीने के बाद भी वैसा ही फेफड़ा है, तो फिर उसका कोई मतलब नहीं एक्सेप्ट करने का। यदि आप करते हैं तो इसको Type 1 Error में काउंट किया जाता है, ठीक। दूसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे, दूसरा नंबर यह हो सकता है कि यदि, यदि आपका जो एच जीरो है, जो Null Hypothesis है, वह फॉल्स साबित हो जाता है, वह फॉल्स साबित हो जाता है, उसके बावजूद यदि आप उसको रिजेक्ट कर देते हैं, देखो जब फॉल्स साबित होगा एच जीरो तब आपको रिजेक्ट करना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है ना, क्योंकि सिगरेट पीने से पहले जो सिचुएशन था और पीने के बाद भी जो सिचुएशन है जब सेम हो जाए तब तो आपको Hypothesis रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो उसी तरीके से यदि Null Hypothesis H zero Hypothesis यदि आपका फॉल्स साबित हो जाए और उसके बावजूद आप उसको रिजेक्ट कर दें, ठीक, फॉल्स साबित हो गया उसके बावजूद आप रिजेक्ट कर दिए, तब इसको Type 2 Error कहेंगे, ठीक। और यदि सच साबित हो जाए उसके बावजूद एक्सेप्ट कर लें तो इसको Type 1 Error कहेंगे। तो Hypothesis में दो प्रकार का एरर होता है। मेरा ख्याल है कि आपको समझ में आ गया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Hypothesis आज हम लोगों ने ख़त्म कर लिया है। इससे जो भी सवाल आएगा, यदि आप इतना पढ़ करके जाते हैं तो इससे, आ, एक भी सवाल आगे नहीं जाएगा। आगे इसमें और भी बहुत कुछ पढ़ना होता है, लेकिन उसका कोई ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे विद्वान बनने की ज़रूरत नहीं है हम लोगों को। जितना काम है, जितना से जेआरएफ हो सकता है उतना ही पढ़ेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। अपने तमाम सारे दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, कृपया करके आप लोग अपने जितने भी नए साथी हैं, आपके आसपास जितने भी लोग हैं, उनको हमारे चैनल पे जोड़िए, ताकि वो लोग भी हमसे पढ़ सकें और उनको भी, उनका भी जेआरएफ हो सके।